हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? होप सो सभी अच्छे होंगे। तो लास्ट क्लास में हमने बात की थी कि logarithmic function क्या होता है, ठीक है, उसको कैसे रीड किया जाता है, यानी बहुत बेसिक सी चीजें, बेस क्या होता है, आर्ग्यूमेंट क्या होता है और सिंपल से फंक्शन कैसे सॉल्व किया जाते हैं। द नेक्स्ट चीज हमने जो बात की थी वो बात की थी कि logarithmic function का मैं domain कैसे फाइंड आउट करता हूं, ठीक है। क्या बात की थी हमने कि logarithmic function का domain कैसे फाइंड आउट किया जाता है। फिर हमने लास्ट बात की थी कि logarithmic function का graph कैसे प्लॉट होता है, ठीक है। तो आज हम जस्ट जो टॉपिक हमने पढ़े थे उनके हम बस बेसिक से क्वेश्चंस यानी कुछ प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। तो बस वो बेसिक से क्वेश्चंस होंगे जिनके हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और कुछ नई चीजें आप वहां से सीखोगे। So this is your first question. दिख रहा है सिंपल है, बहुत आसान सा है। क्या दिख रहा है कि log of 1728 to the base 2 root three, मुझे इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, क्या होगी, ठीक है। तो हमने सिंपल डेफिनेशन से बोला था कि लॉगरिथम क्या होता है सर, इसकी वैल्यू क्या होती है, वो होती है जो इस बेस पे रेज करने से मुझे आर्ग्यूमेंट यानी 1728 मिल जाए, ठीक है। तो वो क्या हो सकता है, कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, बहुत सिंपल है। इस 1728 के प्राइम फैक्टराइजेशन कर लो। आई थिंक प्राइम फैक्टराइजेशन सबको आता है। तो इसी को मैं जैसे वो हम करते थे ना ऐसे 1728 लिख के फिर 2 से करोगे फिर 2 से करोगे एंड सो ऑन। सो इस तरह से अगर आप करोगे तो ये मिलेगा 2 raise to power 6 into 3 raise to power 3 is there. ये कुछ ऐसे मिलेगा आपको 1728 के प्राइम फैक्टराइजेशन कुछ ऐसे होंगे। और इसी बात को मैं लिख सकता हूं 2 raise to power 6 into root three raise to power 6। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, यस और no? <clears throat> Root three means root three square means 3 और 3 का क्यूब है तो 3 टू जा 6, तो ये ऐसे बन जाएगा। इसका मतलब सिंपल सा है कि इसी बात को लिखने का तरीका है 2 log of 2 root three base है मेरा और यहां पे मैं लिख सकता हूं 2 root three raise to power 6। तब मुझे बताइए 2 रूट थ्री पे क्या रेज करूं कि मुझे 2 raise to power 2 root three raise to power 6 मिले, तो सिंपल सा आंसर सर 6 होगा, दैट्स योर आंसर, <clears throat> ठीक है। या फिर एक्सपोनेंशियल फंक्शन में चेंज करके आप कर सकते हो, वो आपकी चॉइस है कि यहाँ से मैंने let b equal to k लिख दिया तो this become two root sorry two root three raise to power k equal to one seven two eight. One seven two eight क्या बन रहा है मेरा, 2 root three raise to power 6। तो जब बेस सेम हो तो पावर क्या होगी, सेम, तो वो आपकी चॉइस है <clears throat> जैसे समझ में आया। The next one, find the value of this log of tangent 1 degree, log tangent 2 degree और सब क्या है प्रोडक्ट फॉर्म में है। अप टू कहां तक जा रहा है, log 89 डिग्री। <clears throat> देखो बहुत ही बेसिक सा वन लाइनर क्वेश्चन है। तो अब देखो टेंजेंट 1 डिग्री की वैल्यू मुझे पता नहीं होती, 2 भी नहीं पता होता, बीच में मुझे 30 मिलेगा उसकी पता मिलेगी, 45 डिग्री की पता है, ठीक है, 60 डिग्री पता है, यस और नो, यस। तो मुझे सिंपल से ये बताओ कि कहीं यहाँ बीच में होगा टेंजेंट 45 डिग्री और log of tangent 45 degree. Tangent 45 क्या होता है, 1, इसका मतलब दिस इज log 1, और log 1 क्या होता है सर, 0। <clears throat> ये हमने पढ़ा है कि लॉगरिथम में बेस चाहे कुछ भी हो, अगर आर्ग्यूमेंट 1 है तो this is always equal to 0। यानी किसी भी नंबर पे, पॉजिटिव नंबर पे मैं कहूं कि क्या रेज करूं कि मुझे 1 मिले, तो वो क्या हो सकता है, that is only one, sorry that is only zero, कि किसी पे भी क्या रेज कर दो, जीरो कर दो, that is always equal to क्या होगा, वन ही होगा। <clears throat> सो ये जीरो जाएगा, तो अब जीरो बीच में है और ये सब प्रोडक्ट फॉर्म में है, तो अल्टीमेटली आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। बहुत सिंपल, ठीक है। Prove that log of 7 to the base 2 is an irrational number. <clears throat> क्या करते थे, ये टेंथ वाली चीजें याद कर लो। इरेशनल नंबर क्या होता है, पहले तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट बेसिक सी चीजें क्लियर होनी चाहिए। होप सो सब जानते हैं कि इरेशनल नंबर क्या होता है, ठीक है, जिनको हम p बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते। यस नो, यस। तो इसने बोला है कि ये एक इरेशनल नंबर है, ये मुझे प्रूव करना है। तो कैसे करते थे, मैं मान लेता हूं कि ये रेशनल नंबर है, ठीक है, मतलब हम कौन सा मेथड लगाएंगे, मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन, कि पहले मैं मान लूंगा कि ये रेशनल है। अगर ये रेशनल है इसका मतलब log 7 to the base 2 को मैं लिख सकता हूं p by q की फॉर्म में। क्यों? क्योंकि मैंने लेट कर लिया कि भाई ये जो है ना मेरा, ये एक रेशनल नंबर है। <clears throat> क्लियर? आप ध्यान से देखो, अब इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में चेंज करो, क्या होगा, base as it is raise to power p by q equal to 7। Yes और नो? यस। क्या मैं इस q को उधर लेके जा सकता हूं? यस और नो? तो this become 2 raise to power p equal to 7 raise to power q। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं? यस और नो? किसी को दिक्कत कि रूट टू होता है तो दूसरी तरफ पावर जाती है तो क्या हो जाता है, लेट बी एक्स, तो रूट उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, पावर 2, और यहाँ पे रूट का मतलब पावर हाफ थी तो पावर मतलब उधर जाके क्या हो जाएगी, उल्टी, यानी x square. This is something like this. तो वही चीज मैंने यहाँ की, वन बाई क्यू को उधर ले गया तो दिस बिकम क्यू। <clears throat> अब मुझे बताओ क्या ये कभी इक्वल हो सकता है, क्या कभी ये इक्वल हो सकता है? मुझे पता है P and Q are integers, P क्या है मेरे इंटीजर्स ही है, पहली बात तो ये, ठीक है। और 2 रेज टू पावर समथिंग जब भी आप करोगे तो ये 2 इंटू 2 इस फॉर्म में जाओगे आप, तो this is always an even, and ये मुझे क्या देगा, ऑलवेज एन ऑड रिजल्ट देगा। ये इवन रिजल्ट दे रहा है मुझे, ये ऑड रिजल्ट दे रहा है। क्या ये कभी दोनों इक्वल हो सकते हैं कि एक इवन नंबर ऑड नंबर के इक्वल हो? ऐसा पॉसिबल हो सकता है? आई थिंक कभी पॉसिबल नहीं हो सकता। तो इट मीन्स जो हमने अज्यूम किया है वो तो गलत है। तो जो गलत है इसका मतलब क्या बचा कि भाई ये अगर रैशनल नहीं है तो ये फिर क्या बचा, इरेशनल। क्योंकि रियल नंबर में दो ही टाइप है, या तो रैशनल होगा या इरेशनल होगा। तो जब वो रैशनल नहीं है तो क्या बचा, इरेशनल बचा। That's it. <coughs> Sorry, clear? Hope it's clear, simple, that's it. And yeah next, so this is based on the graph, totally based on the graph question है ये, ठीक है। कैसे देखो, graph हमने लॉगरिथम में दो टाइप के किए थे। फर्स्ट मैंने बोला था कि जब बेस जो होगा मेरा वो क्या होना चाहिए, 1 से बड़ा होना चाहिए। तो उसके लिए graph कैसे बनाते थे हम, बेस जब 1 से बड़ा होगा तो graph मेरा कुछ ऐसे बनता था, यस और नो? यस। और ये वाला पॉइंट हमने बोला था ये होगा 1,0। तो अब एक चीज ध्यान रखें, this is always the graph of log b sorry x to the base b, ठीक है। दिस एक्स यानी जो वैल्यूज आप ले रहे हो ना ऑन एक्स एक्सिस, ये एक्स आर्ग्यूमेंट है।
<clears throat> ठीक है, so this point is one comma zero, it means कि जब आर्ग्यूमेंट वन होगा, यानी log ऑफ बेस कुछ भी हो, इस x की वैल्यू जब वन होगी तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो। ये मैंने सीखा है कि बेस कुछ भी हो, अगर log ऑफ वन यानी आर्ग्यूमेंट वन है तो it is always equal to zero होगा। तो ये पॉइंट हमेशा मिलेगा, चाहे कोई भी बे, कोई भी बेस हो, ठीक है, और कोई भी आर्ग्यूमेंट हो, डिफाइन होना चाहिए बस, ठीक है। So this is the graph for when the base is greater than one. So अब पहला पार्ट देखो इस क्वेश्चन का, log of seven to the base two, log of seven to the base two, ये मुझसे पूछा गया which of the following numbers are positive and negative. तो मुझसे पूछा गया है कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव, ये मुझे इसकी वैल्यू नहीं पता करनी, मुझे सिर्फ ये बताना है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। कैसे पता करोगे? सिंपल सा graph दिख रहा है। सबसे पहले देखा बेस क्या है सर, वन से बड़ा है, मतलब graph तो ऐसा ही कुछ बनने वाला है, ठीक है। फिर मैं आर्ग्यूमेंट की तरफ गया, आर्ग्यूमेंट क्या है सेवन, तो अब ध्यान से देखो graph में ये आर्ग्यूमेंट क्या है one. Let me change the colour, so just a minute, okay. So ये आर्ग्यूमेंट क्या है वन, तो यानी आर्ग्यूमेंट जब जीरो से वन के बीच में है तो graph देखो कहाँ है, graph है सर एक्स एक्सिस के नीचे, मतलब function की वैल्यू कैसी है, नेगेटिव। और जब वन से बड़ा हो जाएगा आर्ग्यूमेंट तो ये function की वैल्यू क्या हो रही है, graph कहाँ है ऊपर, मतलब पॉजिटिव, यानी y की वैल्यू क्या हो रही है पॉजिटिव। यानी मैं सिंपल सा बोलूं ना कि y is equal to log of seven to the base two, इसकी बात कर रहा हूं मैं, <clears throat> ठीक है। तो y means function, इसको मैं f of x भी लिख सकता हूं, ठीक है। इस तरीके से कैसे भी ट्रीट कर लो, जनरली हम बोलते हैं कि ये मुझे x की वैल्यू दे रहा है, ये y की वैल्यू दे रहा है, सिंपल सा है, ठीक है। सो अगर मैं इन जनरल में बात करना चाहूं तो क्या होगा कि अगर मैं log of x to the base b ऐसे लिखता हूं, ठीक है, let this y। सो अब b अगर मैंने ले लिया कि b is greater than one, b जब वन से बड़ा, पहले मैं डिस्कस कर रहा हूं जब b <clears throat> वन से बड़ा होगा तब क्या होगा, when the x is, b जब वन से बड़ा है, x अगर वन से छोटा है, x अगर वन से छोटा है तो मेरा function यानी y क्या होगा, यानी ये वाला जो function है इसको मैं y बोल रहा हूं, it is always less than zero means negative होगा, y axis के नीचे होगा, ठीक है। और x अगर वन से बड़ा हो जाएगा तो y क्या हो जाएगा, it is greater than zero, means ये यहां आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, बस काम खत्म हो गया। <clears throat> अब आप फटाफट से आंसर दे सकते हो। पहले वाला देखो, वन से बड़ा है क्या आर्ग्यूमेंट, सर बेस वन से बड़ा है, आर्ग्यूमेंट वन से बड़ा है, मतलब ये क्या होगा पॉजिटिव। सेकंड बेस वन से छोटा है, इसको डिस्कस करेंगे, पहले वन वाले देख लेते हैं। तो फोर्थ पार्ट, बेस क्या है सर, वन से बड़ा है, आर्ग्यूमेंट क्या है वन से बड़ा है, तो मतलब ये क्या होगा पॉजिटिव ही होगा, ठीक है। यहां बेस क्या है वन से बड़ा है, लेकिन log के अंदर log दे दिया तो कोई बात नहीं, इसको भी सॉल्व कर सकते हैं ना। <clears throat> ये सुनो, यस, तो क्या मुझे बता सकते हो इसकी वैल्यू क्या होगी, log of nine to the base two क्या वैल्यू होगी, अंदाजा लगा लो, दैट्स इनफ, ठीक है। कैसे? अगर मैं यहाँ पे लिख दूं log of 8 to the base 2, ये बताओ मेरे को क्या होगा? सर बेस क्या है? <clears throat> 8, सॉरी आर्ग्यूमेंट क्या है? 8, और बेस क्या है? 2। तो 2 पे क्या रेज करूं कि 8 मिले? सिंपल से गया 3। तो 9 होने का मतलब क्या है? ये 3 प्लस आएगा, मतलब इसकी वैल्यू जो होगी वो 3 प्लस होगी समथिंग। मुझे इतना पता करना है कि 1 से बड़ी है कि नहीं, यस नो? यस। तो इसका मतलब, इसका अल्टीमेट मतलब ये है कि log of 3 plus some values divide by 2, यानी 3 पॉइंट समथिंग कुछ होगा। सो, अब ये बताइए बेस क्या है? 1 से बड़ा, आर्ग्यूमेंट क्या है? 1 से बड़ा, वैल्यू कैसी होगी? पॉजिटिव। तो इसकी वैल्यू भी क्या आएगी? पॉजिटिव ही आएगी। <clears throat> Simple, clear, hope it is clear. Base 1 से बड़ा, आर्ग्यूमेंट 1 से बड़ा, वैल्यू पॉजिटिव। बेस 1 से बड़ा, आर्ग्यूमेंट 1 से छोटा, value negative. Base equal to 1 possible ही नहीं है, ठीक है। सो बेस इक्वल टू 1 तो हो ही नहीं सकता, ये चीज ध्यान रखिए। बट आर्ग्यूमेंट 1 होगा तो log की वैल्यू 0 हो जाएगी, simple. Hope it is clear. Okay, so next बात करते हैं, जब इसको हटा देते हैं, बेस 1 से छोटा होगा तो अब ध्यान से देखो, सेकंड और थर्ड पार्ट में बेस 1 से क्या है? छोटा, तो क्या होगा? सिंपल सा graph बना लो पहले। So, so you know that when the base is smaller than 1, जब बेस 1 से छोटा होगा तो graph कैसे बनेगा? Something like that. And this point is always there, 1 comma 0. Logarithmic function में ये पॉइंट हमेशा ही रहेगा, यस और नो? सो अब ध्यान से देखो, मैं अगर function बोलता हूं base is less than 1 तो log of x to the base b, इसकी बात कर रहे हैं हम। When the b is smaller than 1, 1 से जब छोटा होगा, 0 से बड़ा होता है, ये हम हमेशा जानते हैं। तो x की वैल्यू देखो कहां से कहां तक है। जब ये वैल्यू 0 से लेकर 1 तक आ रही है, 0 से 1 तक graph कैसा है? पॉजिटिव। और 1 से आगे जाती है तो graph नीचे आ जाता है, मतलब ये क्या हो रहा है? नेगेटिव। तो बस सिंपल सा फंडा समझ में आ गया <clears throat> कि सर अगर आर्ग्यूमेंट x जो है वो ग्रेटर देन 1 होगा तो function की वैल्यू, यानी अगर मैं इसको y इक्वल टू ये बोलता हूं तो y मेरा क्या हो जाएगा? Smaller than 1, smaller than 0, sorry negative. And when x is smaller than 1, argument जब 1 से छोटा हो जाएगा तो ये वैल्यू कैसी होगी? Positive. So then y is greater than 0। बस। तो देखो ध्यान से, पहला बेस क्या है सर? 1 से छोटा, आर्ग्यूमेंट क्या है? 1 से बड़ा। बेस 1 से छोटा, graph बना लोगे तो भी बेस 1 से छोटा है, graph ऐसे बनेगा, आर्ग्यूमेंट 1 से बड़ा, 1 से आगे जाओगे graph नीचे, मतलब इसकी वैल्यू आएगी नेगेटिव। नेक्स्ट, बेस 1 से छोटा, आर्ग्यूमेंट भी 1 से छोटा, बेस भी 1 से छोटा, graph ऐसे बनेगा, आर्ग्यूमेंट 1 से छोटा मतलब यहां कहीं होगा, मतलब वैल्यू कैसी आएगी? पॉजिटिव। बस काम खत्म। <clears throat> ठीक है, मतलब graph की नॉलेज है तो ये चीजें बहुत आसान है आपके लिए। दैट्स इट। द नेक्स्ट, ठीक है, इसका एट्थ क्वेश्चन नंबर, ये, ये पार्ट हम नहीं करेंगे एट्थ अभी, ठीक है, ये मैं नेक्स्ट क्लास में जब हम इनइक्वालिटीज के बारे में बात करेंगे, पहले उसके बारे में डिस्कस करना जरूरी है, एंड देन हम डिस्कस करेंगे। अभी आप नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो मैं सेवन्थ और टेन नाइन्थ क्वेश्चन करवाता हूँ जो भी लिखे हुए हैं यहाँ पे। So, uh, check for the first one, ये मेरा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको मैं एक बार वापस से लिखता हूँ कि मुझे गिवन है log ऑफ 4, ठीक है, फिर लिखा हुआ log Three log x to the base two equal to zero. अब ध्यान से देखो इसको क्या लिखा हुआ है। <clears throat> पहला log है, log इसका बेस है फोर, आर्ग्यूमेंट इसका ये पूरा है, ये पूरा इसका क्या है, आर्ग्यूमेंट। अब इसके अंदर log थ्री है और इसका आर्ग्यूमेंट ये है, और log जो अंदर सबसे लिखा हुआ है log x to the base two, इसका आर्ग्यूमेंट मतलब क्या है, x है। ये ऐसे क्वेश्चन गिवन है। तो इसने क्या बोला कि log ऑफ फोर, ये कुछ भी हो डजेंट मैटर, ये कुछ भी गिवन हो, this is something, let we am representing this by s, ठीक है, इसको भूल जाओ एक बार कि यहाँ पे s लिखा हुआ है मान लो ये, ठीक है, और इक्वल टू जीरो है। तो अब मुझे बताओ किसी भी फंक्शन का log जीरो कब होता है? तो हमने पढ़ा sir log of one is always equal to zero, base चाहे कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता सर, बेस कुछ भी हो अगर log ऑफ वन निकालना है तो हमेशा क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। ये हमने graph से भी देख लिया, ठीक है, और वैसे भी देख लिया। इसका मतलब क्या है सर, यहाँ पे चाहे कुछ भी हो, ये जो आर्ग्यूमेंट है इसका this must be equal to one होना चाहिए। तो यहां से मैं सिंपली लिख सकता हूं कि therefore log base is three and argument is log of x to the base two is must be equal to one. ये वन के इक्वल होना चाहिए, यानी इसका आर्ग्यूमेंट क्या बना, ये बना, तो ये क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। सिंपल सा तरीका है, चाहे कुछ भी लिखा हो डजेंट मैटर, <clears throat> ये पूरी टर्म वन होनी चाहिए तभी मेरा log जीरो होगा, अदरवाइज log जीरो हो सकता है क्या? नहीं, मैं ग्राफिकली देखता हूं, चाहे कोई भी आप graph प्लॉट कर लो, when the base is greater than one और base is less than one, this is always, sorry ये यहां से पास होगा ना, this is always zero one, this point one comma zero. जब आर्ग्यूमेंट वन होता है तभी मेरा logarithmic function जीरो होता है, ठीक है। तो एक ही चांस है, चीजें क्लियर है यहां तक, ओके। अब नेक्स्ट चीज ये आती है कि now the log base is three and this is the argument, और ये अब समथिंग का काम कर रहा है मेरा, this is equal to one. अब मुझे बताओ log की वैल्यू वन कब होती है? <clears throat> log की वैल्यू वन कब होती है? And the base is greater than three, sorry greater than one, base क्या है, वन से बड़ा है, तो बेस जब वन से बड़ा है तो graph सीधा समझ में आता है, graph तो यही वाला है, तो इसकी वैल्यू वन जो है वो कहीं एक ही पॉइंट पे हो सकती है, ये भी चीज क्लियर है। अब कब होगी, तो सिंपल सा चीज समझ में आता है मेरे को, इस थ्री पे मैं क्या रेज करूं, ठीक है, यानी मैं थ्री पे देखो, अब यहां से ना सिंपल सी चीज ये भी समझ में आ रही है, लोग जैसे हम डिफाइन करते थे कि इस फंक्शन की वैल्यू क्या है, इस फंक्शन की वैल्यू का मतलब है सर थ्री पे मैं क्या रेज करूं कि log x to the base two मिले मुझे, ठीक है, तो वो क्या हो सकता है, दैट इज थ्री। यस नो, समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया, ओके दोबारा देखो, देखो इसको या तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन में चेंज कर लो या फिर सिंपल सा तरीका ये वन कब आ सकता है, तो इसको ऐसे समझ सकते हो log a to the base a, यानी a पे मैं क्या रेज करूं कि a मिले, सर वन, a पे मैं क्या रेज करूं कि a मिले, तो किसी भी नंबर टू पे क्या रेज करूं कि टू मिले, वन, थ्री पे क्या रेज करूं कि वन मिले, वन, सिंपल सी बात है। तो यानी थ्री पे अगर मैं थ्री ही रेज करूंगा तो मुझे वन मिलेगा। तो मैंने क्या बोला कि थ्री पे मैं थ्री, यानी सेम नंबर पे अगर मैं वही नंबर रेज करता हूं तो मुझे क्या मिलता है, वन मिलता है। सिंपल सा तरीका है। तो इसका मतलब log of Two raise to power x must be equal to three, यानी ये जब थ्री होगा तभी तो ये वन होगा, ठीक है। बस अब एक्सपोनेंशियल फंक्शन लगा दो, तो this equal to two raise to power three equal to x, यानी मैंने इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में चेंज कर लिया, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, that's it, that's your answer. Easy, I think it's very easy, ठीक है भाई। कहीं पे समझ में नहीं आता एक्सपोनेंशियल फंक्शन में चेंज कर लो, बाकी बेसिक्स है, कुछ ऐसा होना नहीं चाहिए, ठीक है। So let me erase this first and then okay, so ये इरेज नहीं हो रहा, it's okay fine. Find the number of root of the equation. मुझे एक इक्वेशन गिवन है, उसके मुझे क्या निकालना है, नंबर ऑफ रूट्स निकालने हैं, ठीक है। सो, मेरे पास क्या है, x cube minus log x to the base 0.5, ये वाला फंक्शन मेरे पास गिवन है, ठीक है। तो एक काम करो, इस वाले फंक्शन को पहले ले जाओ राइट हैंड साइड में। अब यहाँ पे भी ना graph की नॉलेज होना जरूरी है, क्या होना चाहिए, graph की नॉलेज होना जरूरी है, तभी आप कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो कैसे होगा, ध्यान से देखो बस इसको। इसको मैं अगर लेफ्ट हैंड साइड लेके जाऊंगा तो ये माइनस प्लस हो जाएगा, मतलब ये कुछ मुझे ऐसा दिखेगा, x cube is equal to log of x to the base 0.5। चीजें क्लियर, यस और नो? यस। अब ध्यान से देखो, अब क्या आप मुझे बता सकते हो log of x to the base 0.5, यानी जब बेस 1 से छोटा होता है तो logarithmic function का graph कैसे बनता है? सर इसका graph बनता है कुछ ऐसे, यस नो? यस। <clears throat> और एक्स क्यूब का graph कैसे बनता है? सर इसका बनता है ऐसे। This is the graph of y is equal to x cube and this is the graph of log of x to the base 0.5, means when the base is less than 1. Simply मगर मैंने रैंडम रफ स्केच कर दिया, ठीक है। और ऐसा क्यों किया? तो ये चीजें हम पहले ही सीख चुके हैं कि दो इक्वेशंस, यानी अगर मुझे fx is equal to gx solve करना है तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं? सिंपल सी बात है, इनका सॉल्यूशन कहाँ लाई करेगा? जहां पे इन दोनों का graph इंटरसेक्ट करता है, जहां पे इन दोनों का graph क्या करता है, इंटरसेक्ट करता है, क्योंकि वही तो कॉमन पॉइंट होगा जो इन दोनों का सॉल्यूशन होगा, ठीक है। यानी इसका मतलब यह है कि x की ऐसी वैल्यू जिसके लिए दोनों वैल्यू क्या हो, इक्वल हो जाए। तो अब ध्यान से देखो, ये वाला वो पॉइंट है x की वैल्यू जहां पे y की वैल्यू दोनों graph के लिए सेम आ रही है, तो यही तो मुझे चाहिए, ठीक है। तो यानी जहां दोनों के graph इंटरसेक्ट करते हैं वही मेरा सॉल्यूशन है। तो ये कहां कर रहा है, ये सिर्फ एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इसने मुझसे number of solution पूछे हैं। क्या पूछा? number of solution पूछे हैं, ना कि सॉल्यूशन क्या है वो पूछा है, ठीक है। तो जब number of solution पूछे जाते हैं ना तो जरूरी नहीं है कि मैं सॉल्यूशन निकाल भी पाऊं, हो सकता है निकाल सकता हूं बट पॉसिबल नहीं है। तो number of solution पूछे हैं तो सिंपल सा एफ एक्स जी एक्स हो, दोनों का graph प्लॉट करो, ये जितने पॉइंट यानी रफ स्केच कर लो, जितने पॉइंट में इंटरसेक्ट करता है उतने number of solution हो जाते हैं। तो इसके number of solution कितने होंगे, 1। That's your answer, simple, clear, hope you clear. ऐसे एक दो क्वेश्चन और देखते हैं, अगर समझ में नहीं आया तो नेक्स्ट देखो। सो दिस इज नॉट, ये वो एक्सपोनेंशियल फंक्शन से रिलेटेड मैं पहले ही करवा चुका हूं। अब ये देखो सेम एज इट इज जैसे लास्ट था।
ये logarithmic function है इक्वल टू मेरे पास एक लीनियर function गिवन है, ठीक है। तो सिंपल सा बात है, इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे number of solution निकालने हैं, तो फिर से graph प्लॉट कर लो। ये क्या है सर, अब इसका graph प्लॉट करने में थोड़ी सी मेहनत लगेगी, ठीक है। कैसे, <clears throat> ठीक है, ये चीजें हम ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ graph में भी सीखेंगे, बट अभी के लिए मैं थोड़ी चीजें बता देता हूँ कि अगर मेरे पास ये log of x to the base 2 होता, ठीक है, अगर ऐसा होता, ठीक है, तो बेस 1 से बड़ा है तो मेरा graph कुछ ऐसे बन जाता। We have no issue with that and this point is 1 comma 0, but now the value is log of x plus 5 to the base 2, <coughs> ठीक है। तो अब मुझे बताओ ये वाला पॉइंट का मतलब क्या है सर, जहां x यानी इसके लिए x की वैल्यू 1 होते ही ये graph क्या हो जाएगा 0, बट यहां पे अगर मैं 1 रखता हूं तो ये तो 6 हो जाएगा। तो इसका मतलब ये 1 कब होगा, जब यहां पे आप रखोगे माइनस का 4, क्या रखोगे माइनस का 4। तो अब इस, इस टाइप के graph में जब आपको function f x is equal to ऐसे गिवन हो, let it is log of two x plus five, आप ये कॉन्सेप्ट से भी समझ सकते हो और वैसे भी समझ सकते हो, sorry this is only x is there, और मुझे इसको ट्रांसफॉर्म करना है एफ ऑफ एक्स की बजाय मुझे एक्स प्लस फाइव लेके आना है, ठीक है, log of two x plus five. तो आप क्या करोगे, जितनी भी वैल्यूज आपको दिख रही है एक्स की उसमें क्या कर दोगे माइनस फाइव, जहां एक्स प्लस फाइव है तो माइनस फाइव कर दो बस, यानी यही graph क्या होगा, ये जीरो पे जा रहा है ना, तो ये लाइन आएगी यहाँ पे x is equal to minus five, ये पॉइंट जो 1 है माइनस फाइव करोगे तो क्या माइनस का 4, this is something like that, मतलब ये सेम graph जो है मेरा कुछ ऐसे बनेगा, ठीक है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ graph में भी सीखेंगे, अभी के लिए आप जनरली लिख सकते हो और कोई भी रैंडम वैल्यूज रख के देख सकते हो कि ये जीरो कब हो रहा है, जब x की वैल्यू माइनस फाइव है, तो ये जीरो कब होता है, जब x की वैल्यू जीरो होती है। तो माइनस फाइव जीरो का काम कर रहा है इस पूरे function के लिए, क्योंकि लॉगरिथम ये नहीं बोलता कि x की वैल्यू जीरो कब है, नहीं, इसका जो आर्ग्यूमेंट है ये जीरो कब है, वहां ये डिफाइन नहीं होगा, उसके आगे आगे डिफाइन होगा, ये, ये बोलता है, ठीक है। ये जीरो कब होता है, जब आर्ग्यूमेंट की वैल्यू 1 होती है, तो ये 1 कब होगा, जब वैल्यू माइनस फोर होगी। तो इसका एक्चुअल graph जो है वो कुछ ऐसे पास होगा। So this is the graph for this, ठीक है, this is the graph for log of x to the base 2 and this is the graph for log of, uh, x plus 5 to the base 2. This, this is the difference. And now, uh, the graph of 6 minus x, भाई ये तो एक लीनियर x नेगेटिव है, तो मतलब ये लाइन कुछ ऐसी पास होने वाली होगी, ठीक है, इसके पॉइंट लेके आप कर सकते हो। तो मुझे दिख रहा है कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर सकती है मैक्सिमम, सर एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर सकती है, तो mean the number of solution is only 1, that's it, simple. The next this one same as it is जैसे था, वहां पे ये एक्स क्यूब था, यहाँ पे एक्स रेज टू पावर क्या गिवन है माइनस हाफ, तो इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या मिलेगा, log of x to the base 0.5 मैंने एज इट इज रखा, दिस इज 1 डिवाइड बाय, इसको इधर क्या होता है x raise to power minus half, इसको प्लस करने के लिए मैं लिख दिया x raise to power half, x raise to power half मतलब रूट ऑफ एक्स। <clears throat> बस मुझे इनके graph बनाने आने चाहिए। तो पहला graph तो मुझे आता है, ऐसे बनेगा। तो आर्ग्यूमेंट एक्स ही है, बेस वन से छोटा है तो graph बनेगा ऐसे। रूट एक्स का graph कैसे बनता है? So the graph of root x is something like this, ठीक है, यानी कितने पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रहे हैं? वन। तो ये ऐसे कैसे बना? तो एक चीज इससे ये लगा सकते हो कि एक्स स्क्वायर का graph बनाना आता है। एक्स स्क्वायर का graph अगर आपको पता हो तो this is a parabola, something like this, yes no. और मैंने बोला इनवर्स फंक्शन, एक्स स्क्वायर का इनवर्स क्या होता है? रूट एक्स। उल्टा फंक्शन पूछा है ना <clears throat> कि y इज इक्वल टू अगर एक्स स्क्वायर गिवन है तो x क्या होगा? रूट वाई, रिप्लेस कर दो बस, ये रूट एक्स, तो रूट एक्स इसका क्या होता है? इनवर्स फंक्शन होता है। तो इसका graph x equal to y draw कर लो और उसका क्या ले लो? मिरर इमेज, तो इसका graph कुछ ऐसे बनेगा, समथिंग लाइक दिस। आप कुछ बोल सकते हैं इस साइड भी तो, तो बेटा इस साइड रूट एक्स जो है वो सिर्फ पॉजिटिव टर्म्स के लिए डिफाइन होता है, ठीक है, तो नेगेटिव में डिफाइन नहीं होगा, ये जीरो से बड़ा या जीरो के इक्वल होगा तब डिफाइन होगा। तो that's why this graph is something like this. और you can put some values two four x, root x की वैल्यू निकाल के देखो, प्लॉट करके देखो, and you can get it. So this is the one solution, तो number of solution is one है। So in the next one, अब यहाँ पे देखो this logarithmic function and this is quadratic function. मैंने इक्वल टू किस तरफ ले गया तो इक्वल हो जाएगा ये, this something like this. Now plot the graph, you have to again find the number of solutions. So log x to the base 2, ये तो हमने सीखा था सर, ये इस टाइप की graph बन जाएगा। इसका graph देखो क्या बनेगा सर, सिंपल सा है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, सॉल्यूशन क्या क्या होंगे, इसके सॉल्यूशन आएंगे थ्री एंड वन, ठीक है, और एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, पॉजिटिव है, तो इसका graph क्या बनेगा, अपवर्ड। इसका मतलब एक सॉल्यूशन तो ये होगा जहां एक्स की वैल्यू वन है, एक थ्री यहाँ कुछ होगा, तो इसका graph जो है पैराबोला कुछ ऐसे बनेगा। अब देखो ये दोनों जो graph है ये कहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं सर, एक ये पॉइंट हो गया, एक ये पॉइंट, यानी कितने पॉइंट्स पे, दो, तो number of solution कितने होंगे, टू आते हैं, दैट्स इट, <coughs> सिंपल है। तो एक तो मुझे दिख रहा है एक्स इक्वल टू वन इसका सॉल्यूशन है, and the second we have to find, ठीक है, solve them, but now no need to solve this. Okay, hope it is clear, easy, very easy, that's it. Okay, so I think this is clear. So ये कुछ बेसिक क्वेश्चन है logarithm से रिलेटेड, ठीक है, होप आपको क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे inequalities related to logarithmic function and then बात, बात करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ logarithmic functions. तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको पता रहनी चाहिए, ठीक है, क्लियर करने के लिए। तो होप शो आप इंजॉय कर रहे होंगे लेक्चर्स को, अगर इंजॉय कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, और कोई भी टॉपिक जिससे रिलेटेड आपको चाहिए कि हाँ यहाँ पे हमारा डाउट है और हमें इससे रिलेटेड एक वीडियो चाहिए, then, uh, ping me in the comment section, मैं डेफिनेटली आपके लिए वो वीडियो लेकर आऊँगा, ठीक है। और जैसे भी रिव्यू हो, uh, रिव्यू ज़रूर दें वीडियो से रिलेटेड कि आपको कैसे लग रहे हैं, क्या चीज़ें आपको इम्प्रूव चाहिए, and so on, that's it. So hope it is clear. Thank you very much.